नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करने वाले हैं कि कर्नाटक में हिजाब पर बहुत ज़्यादा विवाद हो रहा है, क्योंकि कर्नाटक में एक कॉलेज ने मुस्लिम जो बच्चियां हैं वो हिजाब पहन के आ रही थी तो उनको एंट्री नहीं दी है, जिसके चलते कंट्रोवर्सी हो गई है। अब ये हिजाब पहनना क्या इस्लाम में essential पार्ट है? जैसे मैंने बोला ना essential पार्ट है, तो कोर्ट ने डिसाइड किया हुआ है कि किसी धर्म में क्या essential पार्ट है और क्या नहीं है। अगर वो धर्म के अंदर यानी इस्लाम के अंदर अगर ये हिजाब पहनना essential पार्ट है तो सुप्रीम कोर्ट उसको प्रोटेक्ट करेगा, संविधान उसको प्रोटेक्शन देगा। अगर वो essential पार्ट नहीं हुआ तो स-, जो कोर्ट है या जो संविधान है वो उसे इग्नोर करेगा। तो इस चीज को हम आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। तो अभी पता है कि आपको कर्नाटक के अंदर उडुपी जो जिला है वहां पर जो एक कॉलेज है, उस कॉलेज में जो महिला, जो छह बच्चियां थी, अ, मुस्लिम बच्चियां थी, वो कॉलेज में हिजाब पहन के आ रही थी और हिजाब पहन के जब आ रही थी तो उनको एंट्री नहीं दी गई। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि धर्म की स्वतंत्रता को लेकर कि, अ, कि हिजाब पहनना क्या संवैधानिक रूप से उसे संरक्षित यानी उसे कॉन्स्टिट्यूशनली उसे प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए या नहीं। देखिए, आप हिजाब पहनने को तब उसे प्रोटेक्ट करेंगे जब अगर आप इसे धर्म मानेंगे, मतलब कि इसको इस्लाम में कंसिडर किया जाएगा। देखिए, कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि आप अगर वो ना भी करें तो आपको उसका धर्म आहत नहीं होता। जैसे कि दाढ़ी काटना, हिंदुइज्म के अंदर अगर आप दाढ़ी काटते हैं तो अगर आप कहते हैं ना कि मुझे तो मेरा धर्म कहता है कि मैं दाढ़ी रखूं, तो वो हिंदुइज्म में होता नहीं है, तो वो essential पार्ट नहीं है। अब ये बात हम मुस्लिम से भी कह सकते हैं कि मुस्लिम के अंदर जो दाढ़ी रखना है कि वो essential पार्ट नहीं है। तो ये चीजें जो होती है ना वो essential पार्ट, ये डिसाइड की गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, और इसके लिए इसका काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म भी किया गया है कि आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि किस चीज के लिए क्या essential पार्ट है और क्या नहीं है। ठीक वैसे ही अब ये देखेंगे कि क्या हिजाब जो है वो धर्म का essential पार्ट है या नहीं, यानी इस्लाम धर्म का essential पार्ट है या नहीं। अगर वो essential पार्ट हुआ तो कोर्ट जो है उसे प्रोटेक्ट करेगा, यानी को-, जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसे प्रोटेक्ट किया जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशनली उसे प्रोटेक्ट किया जाएगा। अगर वो नहीं है तो उसे इग्नोर कर दिया जाएगा। अभी आगे चलने से पहले कुछ चीजें आपको जान लें कि आर्टिकल 25 से लेकर आर्टिकल 28 तक क्या है कि हमारे पास धर्म की स्वतंत्रता के लिए या हमारे धर्म के लिए आर्टिकल दिए गए हैं, हमें फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं कि भी हम अपना धर्म मान सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार कर सकते हैं। अगर हम कोई काम करते हैं धर्म के लिए तो उसके ऊपर टैक्स देने से हमें छूट दी जाती है। जो एजुकेशन जो है वो धर्म के ऊपर जो है उन्होंने 28 आर्टिकल में चीज़ें लिखी हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो 25 से लेकर 28 आर्टिकल तक आती हैं फंडामेंटल राइट्स के अंदर। तो इस चीज़ का ध्यान रखना अपना। अब आर्टिकल 25 की बात की जा रही है कि अंतःकरण की स्वतंत्रता, यानी कि आप जो हैं अपने ही इंडिविजुअल तरीके से धर्म को मान रहे हैं, आप अपने भगवान से कैसे कनेक्ट होते हैं उसके लिए आप जो प्रैक्टिस करते हैं उसका प्रचार करते हैं, तो आपको वो स्वतंत्रता दी गई है आर्टिकल 25 में। अब यह ध्यान रखना कि अगर आप देखिए रिलीजियन जो शब्द है ना वो काफी एक तरीके से गहन अध्ययन कह सकते हैं कि आपने तो डिसाइड कर लिया कि भाई मैं मेरे भगवान से, ये आप हैं और यहाँ पर आपको कनेक्ट होना है अपने भगवान से, आपने कहा कि मैं अपने भगवान से, अपने गॉड से, अपने अल्लाह से कनेक्ट होना चाहता हूँ, तो कनेक्ट होने के लिए मुझे कुछ चीजें करनी होती हैं। वो प्रथा हो सकती है, वो कोई भी प्रैक्टिस हो सकती है, वो अगर आप कर रहे हो और उससे दूसरे को, किसी दूसरा व्यक्ति उससे कोई भी इससे हानि नहीं हो रही है तो, तो वो सही है। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि मैं अपने गॉड से अगर मुझे कनेक्ट होना है तो मुझे पर्टिकुलर चीज के बलिदान देना पड़ेगा, मतलब किसी इंसान को मारना पड़ेगा, तो वो तो इलीगल हो गया ना, तो वो चीज नहीं कर सकते हैं। तो इस चीज का ध्यान रखना है। यहां पर भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, ऐसा नहीं है कि आपने सोच लिया कि मुझे मेरे गॉड से कनेक्ट होना है, मुझे मेरे भगवान से कनेक्ट होना है तो मैं कुछ भी मान सकता हूं, नहीं, यहां पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस दी गई हैं। देखिए ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इशू है, फिर कभी इसके बारे में चर्चा करेंगे क्योंकि ये बहुत ज्यादा लंबा इशू हो जाएगा अगर यहां पर मैं कवर करने बैठा तो। खैर आगे चलते हैं कि हमें पता चल गया कि आर्टिकल 25 क्या कहता है कि हमें हमारे धर्म को मानने, उसका आचरण और उसका प्रचार करने की स्वतंत्रता है। यानी अंतःकरण की स्वतंत्रता क्या होती है कि इनर फ्रीडम है एक इंडिविजुअल के लिए, वो कि वो अपने भगवान के लिए वो कैसे रिलेशन के लिए, मतलब कि कैसे वो प्रैक्टिस करता है, तो उसकी इस चीज की स्वतंत्रता दी गई है। उसको धर्म मानने की स्वतंत्रता है कि भाई वो बिना डरे समाज के अंदर ये कह सकता है कि मैं पर्टिकुलर रिलीजन से आता हूं, मैं इसको फॉलो करता हूं, और उसके लिए वो, वो कोई धार्मिक पूजा कर सकता है, अनुष्ठान कर सकता है, समारोह कर सकता है, विश्वासों तथा विचारों का प्रदर्शन करने का उसको अधिकार है, प्रचार करने का अधिकार है। भाई वो अपने धर्म को प्रचार प्रसार कर सकता है, कह सकते हैं कि मेरे धर्म में ये अच्छा है, आप मेरे धर्म में आ सकते हैं, तो ये सब चीजें वो प्रचार प्रसार में आती हैं। लेकिन इसके ऊपर भी ध्यान रखना कि जोर जबरदस्ती तरीके से आप, ऐसा नहीं है कि आपने किसी दूसरे व्यक्ति को पकड़ लिया और ये बी व्यक्ति और ये ए व्यक्ति और आपने इस बी व्यक्ति को जबरदस्ती पकड़ के गिनाने लगे कि मेरे धर्म में ये है, तो वो चीजें नहीं हो सकती, वो इलीगल काउंट, इलीगल के अंदर आ जाती हैं। तो इस चीज का भी ध्यान रखना। देखिए एब्सोल्यूट कुछ नहीं है, एब्सोल्यूट नहीं है, इनके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, ध्यान रखनी होती हैं। अब क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट में इस चीज का फैसला किया जाना था, ये बहुत बार सुप्रीम कोर्ट के सामने भी आया कि ये निर्धारित किया जाए कि किसी धर्म के अंदर क्या essential है और क्या ऐसी चीज है जिसको इग्नोर किया जा सकता है और उसे प्रोटेक्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये जो मुद्दा है वो काफी बार जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने आया है।
ऐसे ही एक मुद्दा था 1954 में सुप्रीम कोर्ट के सामने आया शिरूरू मठ। उस शिरूरू मठ में जो धर्म है यानी जो रिलीजियस शब्द है, और इस रिलीजियस शब्द के तहत क्या-क्या चीजें आनी चाहिए उसको कहा गया अभिन्न अंग यानी इंटीग्रल पार्ट। भाई धर्म जो है, धर्म के अंदर क्या-क्या चीजें आनी चाहिए, यानी वो इंटीग्रल पार्ट क्या-क्या होगा उस धर्म में। इंटीग्रल पार्ट के अंदर होंगे अनुष्ठान और प्रथाओं को कवर किया गया था। भाई देखिए रिलीजन शब्द के अंदर क्या-क्या कवर किया गया, एक तरीके से प्रथाएं और अनुष्ठान कवर किए गए। और ये प्रथाएं और अनुष्ठान क्या थे, ये इंटीग्रल, इंटीग्रल पार्ट थे किसी रिलीजन के लिए। अब ये इंटीग्रल पार्ट के अंदर ये जो प्रथाएं थी, ये जो अनुष्ठान थे, इनके लिए जो प्रैक्टिस की जानी थी वो सही है या गलत है, उसका निर्धारण करने के लिए एक टेस्ट होता है, आवश्यक धार्मिक प्रथा, कि भाई ये तो essential है ही है, इसके बिना तो ये धर्म में मतलब ये माना ही नहीं जाएगा कि आप धर्म को फॉलो कर रहे हैं नहीं कर रहे, समझ रहे हो। फॉर एग्जाम्पल कि आप सिखिज्म में, सिखिज्म के अंदर बाल रखना और दाढ़ी काटना ये एक तरीके से उनका धार्मिक हिस्सा है, ये माना जाएगा वहां पर, तो वो आवश्यक धर्म, ये एक तरीके का टेस्ट है, ये परीक्षण है। इस, इसमें ये पाया गया कि ये जो चीज है कि दाढ़ी रखना और बाल बड़े रखना, ये जो सिखिज्म का एक धर्म का हिस्सा है। लेकिन वहीं अगर आप बात करें इस्लाम में दाढ़ी रखना, नहीं, वो हिस्सा नहीं है। तो ये सब चीजें एक परीक्षण, एक टेस्ट के द्वारा ये सुप्रीम कोर्ट ने तय की थी वहां पे, 1954 की बात है। अब ये जब चीजें हुई तो इसके ऊपर भी काफी ज्यादा विवाद हुआ था कि भाई सुप्रीम कोर्ट के पास जो है वो न्याय को वो देखे, ना कि वो धर्म के अंदर जो है वो हस्तक्षेप, हस्तक्षेप खुद करे, ऐसा चीज उन्हें नहीं करनी चाहिए। भाई वो जो है सुप्रीम कोर्ट जो है वो सार्वजनिक व्यवस्था हेतु धार्मिक प्रथाओं को प्रतिबंधित करे, मतलब कि कहां पर करना चाहिए, ऐसा नहीं है कि सड़क के ऊपर ही जो रिलीजियन, मतलब धर्म को मानने के लिए, फॉर एग्जांपल यहीं पर ही सड़क के ऊपर क्या, क्या कहते हैं कि अपने शिक्षा देने लग गई, लोग इकट्ठे हो जाते हैं यहाँ पर ही सड़क के ऊपर, तो ये सब चीजें नहीं की जा सकती हैं धर्म के नाम पर, तो ये चीजें रोकनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट का काम है। लेकिन भाई क्या आवश्यक है क्या नहीं है, इसका निर्धारण सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकता है। तो ये बात भी काफी बार ये जो एक्सपर्ट्स हैं उनके द्वारा ये बात बोली गई थी। अब क्या हुआ, जब सुप्रीम कोर्ट ने आ, कई मामलों में कुछ प्रथाओं के लिए जो परीक्षण जो लागू किए थे, भाई ये जो परीक्षण है ठीक है, भाई हम इस चीज को मानेंगे, ये essential पार्ट है। ऐसे ही 2004 में सुप्रीम कोर्ट के सामने एक आनंद मार्ग संप्रदाय का एक केस आया था, आनंद मार्ग संप्रदाय, जिसमें क्या किया जाता था, देखिए सार्वजनिक सड़कों पर तांडव किया जाता था। अब ये जो चीज थी वो टेस्ट के द्वारा, इस परीक्षण के द्वारा ये जानना कि क्या ये essential पार्ट है या नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि नहीं, ये संप्रदाय, ये जो संप्रदाय है इसका जो, ये जो तांडव कर रहे हो आप सार्वजनिक सड़कों पर, ये धार्मिक प्रथा है नहीं, इसलिए वो मौलिक अधिकार के अंदर कंसिडर नहीं होगा और इसके लिए इनको मतलब वो चीज बंद भी करनी होगी। तो ये चीज है। अब बड़े पैमाने पर यह तो समुदाय के लिए दे दिया, क्या कोई इंडिविजुअल के लिए भी दिया गया है? जरूर। 2016 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने जो भारतीय वायुसेना में जो एक मुस्लिम एयरमैन था उनको बाहर निकाल दिया, मतलब उनको सेवा मुक्त कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि उन्होंने दाढ़ी रखी थी। अब दाढ़ी रखी थी तो सुप्रीम कोर्ट ने ये एयरफोर्स ने उनको बाहर निकाल दिया था, मतलब कि सेवा, सेवा मुक्त कर दिया था। तो वो सुप्रीम कोर्ट में गए तो सुप्रीम कोर्ट ने जो ये उनको सेवा मुक्त किया गया था इस फैसले को सही ठहरा दिया कि आप नहीं रख सकते। क्यों? क्योंकि दाढ़ी रखना कोई आपका essential पार्ट नहीं है। क्लियर यहाँ पे? ठीक ऐसे ही 1964 में शस्त्र बलों में के जो कर्मी, कर्मियों के लिए जो बाल बढ़ाने पर प्रतिबंध था, लेकिन अगर उन कर्मियों का जो उन कर्मियों को छोड़कर जिनका धर्म बाल काटने और शेव करने की रोक लगाता है, कौन है? अपना जो सिखिज्म है, उनके अंदर बाल बढ़ाना उनका एक धार्मिक हिस्सा है। लेकिन न्यायालय ने अनिवार्य रूप से माना था कि दाढ़ी रखना कोई इस्लाम प्रथाओं का कोई अनिवार्य हिस्सा है नहीं। अब सवाल ये उठता है कि क्या हिजाब जो है वो essential हिस्सा है या नहीं? अगर वो essential हिस्सा होता है तो भी उसको प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट किया जाएगा। अब बात करें हिजाब, हिजाब के मुद्दे पर न्यायालयों ने क्या-क्या फैसले दिए हैं और काफी बार ये न्यायालयों के सामने प्रेजेंट किया गया है इस मुद्दे को। और इसमें सबसे ज्यादा एक बात करें कि केरल हाईकोर्ट ने फैसले सुनाए हैं। केरल हाई कोर्ट में क्या हुआ था, 2015 के अंदर एक याचिका दायर की गई थी, दो याचिकाएं दायर की गई थी। वो याचिका ये थी कि all India pre medical entrance test होना था। उस एंट्रेंस टेस्ट में एक ड्रेस कोड डिसाइड किया गया था। भाई उस ड्रेस कोड को चुनौती दी गई थी। उस ड्रेस कोड में क्या था कि सलवार पजामा के साथ आप चप्पल पहन कर आएंगे, आप जूते भी नहीं पहन सकते। अब यहाँ पर आधे आधी हाफ स्लीव की जो होनी चाहिए और इसमें बड़े बटन, ब्रेच, बेज ये और फुल वाली चीज नहीं होनी चाहिए। ये जो था all India pre medical entrance exam के पहले जो बच्चे आने थे उनके लिए ड्रेस कोड निर्धारित किया जा चुका था। अब यहां पर जो था सीबीएसई जो द्वारा ये तर्क दिया गया था कि ये जो चीजें हम कर रहे हैं एक तरीके से इलीगल, मतलब कि कोई भी चीटिंग ना हो, कोई भी अगर ये आप बड़े-बड़े बटन हैं कि इनके अंदर कोई भी चीज वस्तु छुपा कर लेकर आ जाए तो इसको रोकने के लिए हम ये चीजें कर रहे हैं। तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट, ये हाई कोर्ट है, केरल हाई कोर्ट ने कहा था अगर आप ये काम कर रहे हैं कि कोई, कोई बच्चा जो है वो अपने धर्म के अकॉर्डिंग पहनकर आता है, हिजाब पहन के आता है, तो वहां पर वो अपने धर्म की पोशाक के पहन, मतलब कि उनको तो धर्म की स्वतंत्रता दी गई है और अपने धर्म के अकॉर्डिंग वो पोशाक पहन के आ रहा है, जो एक तरीके से सही भी है। अभी बात करेंगे क्या हिजाब में पहनना धर्म की स्वतंत्र, मतलब कि धर्म में कंसिडर किया जाता है, इस्लाम में वो कंसिडर किया जाता है या नहीं किया जाता। तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप एक काम करिए, जो अगर कोई पहन के आ रहा है अपने धर्म के अकॉर्डिंग तो वहां पर आप एक्स्ट्रा मतलब उनकी जांच कर लीजिए, भाई एक्स्ट्रा जांच कर लीजिए, भले ही वो आपकी ड्रेस कोड के विपरीत है लेकिन वो अपने धर्म के अकॉर्डिंग पहन के आ रहा है तो आप एक्स्ट्रा उनकी जांच कर लीजिए वहां पर। ठीक ऐसे ही आमना बिंट बशीर बनाम केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड मामले में केरल, केरल के जो हाई कोर्ट है इस मुद्दे को और ज्यादा बारीकी से जांचा और उन्होंने ये पाया, देखिए उन्होंने ये पाया, बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आता है सबसे ज्यादा, क्या हिजाब पहनना, हिजाब जो है वो इस्लाम का हिस्सा है या नहीं। यहाँ पर ये पाया कि हाँ, हिजाब जो है वो इस्लाम के अंडर आता है, इस्लाम में जो हिजाब है वो धार्मिक हिस्सा यानी महत्वपूर्ण हिस्सा है, आप उसको अलग नहीं कर सकते। बाकायदा इसके लिए कुरान के जो आयात हैं वो पढ़वाए गए थे, एक्सपर्ट्स को बुलवाया गया था और पढ़वा कर उनके मतलब वहां पर ये चीज़ें निकाली गई थी, कंक्लूड किया गया था कि हाँ हिजाब पहनना एक धार्मिक हिस्सा है। तो यानी एक तरीके से अब यहाँ पर जो हिजाब पहनने से उनको रोका गया है बच्चियों को, मुस्लिम बच्चियों को, तो वो उनके धर्म को मानने से उनको रोका जा रहा है एक तरीके से। अब रोका जा रहा है तो उनको कॉन्स्टिट्यूशनली उनको प्रोटेक्ट किया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट उनको प्रोटेक्ट करेगा। तो ये चीजें समझ में आई होगी, आई होप सो। अब यहां पर जो था सुप्रीम, ये हाई कोर्ट ने, अब बात करते हैं, देखिए अब काफी सारे ये सोचेंगे कि आप तो मुद्दा पढ़ा रहे थे कर्नाटक का, ये तो मुद्दा है केरल का। सर केरल के मुद्दे को मतलब केरल ने तो मान लिया था कि हिजाब पहनना एक धार्मिक हिस्सा है, अब यहां पर आप कह रहे हो कि धार्मिक हिस्सा है तो केरल का, केरल की बात कर्नाटक क्यों मानेगा, क्योंकि कर्नाटक तो अलग राज्य है, कर्नाटक का अपना हाई कोर्ट है। तो देखिए ऐसा कुछ नहीं हो सकता कि अगर Karnataka High Court चाहे, देखिए ये दलीलें तो फिर से वही Karnataka High Court में भी तो जाएंगी ना, ये दलीलें तो Karnataka High Court में भी जाएंगी। फिलहाल अभी के लिए तो मुद्दा जो है उसके अंदर बच्चियों को एंट्री दे दी गई है, लेकिन उनको अलग से सेपरेट बिठाया गया है, तो ये बात है यहाँ पर। लेकिन अब बात करें कि क्या Karnataka High Court Kerala high court की बात मान सकता है? हाँ मान सकता है, मानने में कोई बड़ी बात नहीं है, वो चाहे तो मान सकता है और नहीं चाहे तो वो नहीं मान सकता है। देखिए जो हाई कोर्ट में जो फैसले होते हैं, केरल, खासकर केरल हाई कोर्ट में बहुत ज्यादा डिबेट के बाद ये सामने आते हैं। अब आप ये देखिए, कुरान पढ़ाकर बताया गया था, एक्सपर्ट्स को बुलाया गया, कुरान पढ़ाई गई, कुरान पढ़ाकर उसमें बातें मुझको स्पष्ट किया गया कि हाँ हिजाब पहनना धार्मिक हिस्सा है, वो essential हिस्सा है। तो ये सारी चीजें फिर से रिपीट होंगी, तो इससे बेटर यही होगा ना कि हाँ जो केरल में जो बात हुई थी केरल हाई कोर्ट में वो बात मान ली जाए। क्लियर? तो आई होप सो आप लोगों को ये चीजें समझ में आई होंगी। समझ में आई होंगी तो वीडियो को, अरे क्या हो रहा है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ शेयर भी कर सकते हैं। अरे ये एक तो चलता ही नहीं है, शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। और इस वीडियो से जो रिलेटेड पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक चैनल मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया है, तो वहां पर जाकर आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.